ये देखिए कितने क्रिस्पी हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी। वाओ, आ गया ना मुंह में पानी। तो अगर आप वही साबूदाने की खीर और कुट्टू के आटे की पूड़ी खा के बोर हो चुके हैं तो दो सामान में ये vrat ka nashta बहुत आसानी से आप घर में बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी बनता है। इतना टेस्टी कि आपका पेट भर जाएगा लेकिन आपका दिल नहीं करेगा। इसे आप चाहे व्रत में बनाइए या ऐसे ही बनाइए, दोनों में बहुत ही टेस्टी लगेगा और सभी को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने लिया है समा का चावल, यानी कि ये जो व्रत में खाने वाला चावल है, ये आसानी से किसी भी सुपर स्टोर में मिल जाता है। इसको व्रत में खाते हैं। और अब हम इसको ग्राइंड करेंगे, तो यानी कि इसका आटा बना लेंगे। तो ये आटा भी मार्केट में बना मिलता है, आप अगर आटा ले लेते हैं तो ये प्रोसेस करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए हमने इसको ग्राइंडर में पीस लिया है, बहुत आसानी से पिस जाता है। और अब हम यहाँ पे लेंगे sabudana. तो दो चम्मच हमने यहाँ पे sabudana यूज़ किया है। वैसे ये ऑप्शनल है लेकिन आपके पास है, आप डाल सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इससे। और जो पकौड़े हैं वो क्रिस्पी करारे बनेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इन दोनों का आटा बना लिया है और इस आटे को अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने निकाल लिया है। और ये है उबले हुए आलू, इनको हमने ठंडा कर लिया है, यानी कि गर्म बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए। और अब हम इसको एक कद्दूकस से कद्दूकस कर लेंगे, यानी कि ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए इससे क्या होगा, बाइंडिंग अच्छी होगी और साथ में ये बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा। तो अब हमने जिस बाउल में आटे निकाले, आटा निकाला था समा के चावल का और साबूदाने का, उसी में हम ये जो ग्रेट किए हुए आलू हैं इनको भी ऐड कर लेंगे। तो हमने इन आलूओं को ऐड कर लिया है। और अब हम यहाँ पे थोड़ी सी अदरक को ग्राइंड करके इसमें ऐड करेंगे। अदरक अगर आप व्रत में खाते हैं तो ऐड कीजिए, जो चीज़ें आप व्रत में नहीं खाते हैं उनको आप टोटली स्किप कर दीजिए, तो इससे अच्छा टेस्ट आएगा। इसलिए हमने ये अदरक को कद्दूकस करके इसमें ऐड कर लिया है। ये देखिए। और अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, लगभग आधा चम्मच। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और साथ में थोड़ी सी हरी मिर्च बारीक कटी हुई, जितनी तीखी आप पसंद करते हैं, और ये बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती। अगर आप नहीं खाते हैं तो आप स्किप कीजिएगा, लेकिन अगर आप खाते हैं तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। और ये सेंधा नमक व्रत में खाने वाला नमक है। और थोड़ा सा यहाँ पे हम जीरा ऐड करेंगे। अगर आपके पास जीरे का पाउडर है तो वो आप ऐड कर सकते हैं। और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आलू में वैसे भी मॉइस्चराइज़र होता है तो आपको पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पे अगर आपको सूखा लगे तो आप थोड़ा सा घी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट डो बन के तैयार हो चुका है। यहाँ पे हमने पानी बिल्कुल भी नहीं यूज़ किया है। और जब आलू गर्म हो तब कभी भी आप इसमें मिक्स ना करें, अदरवाइज़ ये मिक्सचर जो है बहुत गीला हो सकता है। और इस तरीके से हम लोई बना करके बीच से कट कर लेंगे और अच्छे से दबाते हुए इसको हम रोल बनाएँगे, क्योंकि अगर हम लाइटली इसको बनाएँगे तो ये रोल खुल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से अच्छे से ठोस हमें रोल बना करके और फिर हम हथेलियों में ऐसे रोल करके और साइड से हम दोनों साइड इसके जो है इस तरीके से कर देंगे। तो आप कोई भी शेप दे सकते हैं। ये देखिए मैं इस तरीके से सिलेंडर का शेप दे रही हूँ यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, ये नाश्ता आप बना करके और फ्रिज में भी रख सकते हैं पहले से। इसका आप डो तैयार कीजिए, लेकिन हो सके तो आप नमक ना ऐड कीजिए, नमक आप बाद में मिक्स कीजिए जब आप इसको बनाएं। अदरवाइज़ हो सकता हो ये मिक्सचर गीला भी हो सकता है। तो यहाँ मैंने कुछ सिलेंडर और कुछ ये रोल बिल्कुल बॉल की तरह बनाए हैं, दोनों शेप में मैं यहाँ पे बनाऊँगी। तो ये नाश्ता आप बना करके अगर आप रोल बना के रखना चाहते हैं तो एक एयर टाइट कंटेनर में और फ्रिज में रख सकते हैं, जब आप चाहें इनको फ्राई कर सकते हैं। और अगर आप डो बनाते हैं तो फिर आप ऐसे ही रख लीजिए। तो ये देखिए कितने प्यारे दिख रहे हैं। और इसी तरीके से हम पूरे डो का जो है ये रोल और ये सिलेंडर के शेप में बना करके और अब हम इनको डीप फ्राई करेंगे। तो चलिए यहाँ पे कढ़ाई में हमने ऑयल लिया है। आप जो भी घी या तेल यूज़ करते हो व्रत में वो यूज़ करें और एक एक करके हम इसमें ऐड करेंगे। तो जो गैस है वो इस समय मीडियम होनी चाहिए। तेल को पहले हम अच्छा गर्म कर लेंगे, उसके बाद गैस की फ्लेम है उसको हम लो टू मीडियम करेंगे। तो ये देखिए, और तुरंत हमें इनको बिल्कुल भी टच नहीं करना है, लगभग एक मिनट बाद आप टच करें। और फ्रेंड्स, यहाँ तक आप वीडियो देख चुके हैं तो आप लाइक ज़रूर कीजिए। मुझे पता है आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा, तो आप लाइक कर दीजिए। और ये देखिए, थोड़ी देर बाद हम पहले एक चम्मच की सहायता से इसको हम उल्टे पलटेंगे। तो इससे क्या होगा, ये जो पकौड़े हैं वो खुलेंगे नहीं। और फिर हम बाद में बड़ी सी कोई कलछी की सहायता से सभी जो रोल हैं इनको हम उलट पलट लेंगे। इससे क्या होगा कि एक जैसा कलर सब में आएगा, क्योंकि चम्मच से होता है एक पलटा और एक नहीं, तो फिर कोई ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा कोई कम। तो अब हम क्या करेंगे, इसको सबको हम चलाते रहेंगे। तो ये देखिए कितने क्रिस्पी दिख रहे हैं और इनको हम लगातार ऐसे घुमाते रहेंगे। वाओ, देखिए बिल्कुल तैयार हो रहे हैं ये पकौड़े। तो अब हम इनको क्या करेंगे, निकालेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल हमें इतने क्रिस्पी चाहिए और आपको जितने क्रिस्पी चाहिए आप उस हिसाब से फ्राई करें। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। अब आप फ्रेंड्स सोच रहे होंगे कि ये बहुत ज़्यादा तेल अब्जॉर्ब करते होंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये बहुत कम तेल सोखते हैं। और ये देखिए इनको हमने निकाल लिया एक बैच, और दूसरे बैच में फिर हमने जो रोल वाले गोल वाले बनाए थे शेप के, वो हम इनमें ऐड करेंगे। तो ये मैंने दोनों शेप के बनाए, आपको जो भी शेप पसंद हो आप उस उस शेप में बना सकते हैं। तो इसी तरीके से इसको भी हम पहले चम्मच की सहायता से ऐसे थोड़ा सा घुमा देंगे, जिससे क्या होगा ये एक परफेक्ट शेप में आ जाए। फिर हम इनको बाद में आसानी से उलट पलट लेंगे।
तो ये देखिए, इस तरीके से ये पकना शुरू हो गए हैं और ये देखिए, बिल्कुल अच्छा कलर इनमें भी आ चुका है और अब हम इनको निकाल लेंगे। ये देखिए तो जितना क्रिस्पी आपको चाहिए उतना क्रिस्पी आप लें और ये भी बल, बॉल्स भी बन के तैयार हो चुके हैं, ये बिल्कुल भी नहीं खुलते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इनको भी निकाल लेंगे। तो अब हमने इनको एक प्लेट में, उसी प्लेट में निकाल लिया है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसानी से रेसिपी बनके तैयार होती है। आप नॉर्मल ब्रेकफास्ट में इसको बना सकते हैं। अगर आप व्रत में सर्व कर रहे हैं तो कोई भी मूंगफली की चटनी बनाइए, या तो फिर मैं यहाँ पे दही फेंट के उसमें नमक मिला लिया है और उस पर थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़ा सा हरी धनिया और काली मिर्च के साथ इसको गार्निश कर रही हूँ। तो ये व्रत में खाइए और अगर आप ऐसे बना रहे हैं तो आप सॉस या चटनी के साथ में खा सकते हैं। तो इस रेसिपी को मैं दही के साथ व्रत में सर्व करूँगी। अगर आप नॉर्मल खा रहे हैं तो आप इसको ग्रीन सॉस या हरी चटनी के साथ में सर्व कीजिए, अपनी मनपसंद चटनी के साथ में। बहुत ही अच्छा नाश्ता ये बन के तैयार होता है। मुझे पूरा विश्वास है अगर आप एक बार इसको बनाएंगे तो आपको ज़रूर पसंद आएगा। और क्रिस्पीनेस तो आप इसका देखिए, वाओ, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। ये देखिए, तो आप इसको खाएंगे तो लगेगा ही नहीं कि हम मैं व्रत में खा रही हूँ। ये देखिए, दही के साथ में बहुत टेस्टी लगता है। तो आप इसको एंजॉय कीजिए, एक बार ज़रूर बनाइए। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो फ्रेंड्स लाइक किए बिना मत जाइएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली में भी शेयर कीजिए जिससे वो लोग भी बना सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank for watching.